हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे रिप्रेजेंटेशन ऑफ organic compound, लेकिन इसके पहले मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा। बातें यह है कि अगर आपने हमारे पिछले दो वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया है how to identify organic compound और दूसरा video how to identify carbon in organic compound को नहीं देखा है तो जाकर प्लीज़ इस वीडियो को देख लीजिएगा, जिससे आपको यह वीडियो बहुत अच्छा समझ में आएगा। तो दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, हम बात करेंगे रिप्रेजेंटेशन ऑफ organic compound के बारे में। तो दोस्तों, रिप्रेजेंटेशन ऑफ organic compound का मतलब यह है कि हम organic compound को किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे पास फोर मेथड होते हैं organic compound को रिप्रेजेंट करने के। कितने मेथड होते हैं? Four. One, two, three, four. दोस्तों, जो पहला मेथड होता है उसको बोलते हैं molecular formula. क्या बोलते हैं? Molecular formula. पहले मेथड को बोलते हैं molecular formula. दूसरे मेथड को बोलते हैं condensed structural formula. Condensed condensed structural formula. तीसरे मेथड को बोलते हैं expanded structural formula. तीसरे मेथड को क्या बोलते हैं? Expanded structural formula. और चौथे मेथड को बोलते हैं bond line notation. क्या बोलते हैं? Bond line notation. Molecular formula को हम शॉर्ट में एम एफ लिख सकते हैं। condensed structural formula को हम शॉर्ट में सी एस एफ लिख सकते हैं। expanded structural formula को हम ई एस एफ लिख सकते हैं और bond line notation को हम शॉर्ट में बी एल एन लिख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको समझ में आया होगा कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ organic compound को करने के लिए हमारे पास चार मेथड है। पहला मेथड है molecular formula, दूसरा मेथड है condensed structural formula, तीसरा मेथड है expanded structural formula और चौथा मेथड है bond line notation. तो दोस्तों आप एक चीज यह जान लीजिए कि जो molecular formula होगा उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं condensed structural formula में। condensed structural formula को हम कन्वर्ट कर सकते हैं expanded structural formula में, और expanded structural formula को हम कन्वर्ट कर सकते हैं bond line notation में। मतलब molecular formula को condensed structural formula में कन्वर्ट कर सकते हैं, condensed structural formula को expanded structural formula में कन्वर्ट कर सकते हैं, और bond line notation को हम कन्वर्ट कर सकते हैं expanded structural formula में, expanded structural formula को condensed structural formula में, कंडेंस्ड को molecular formula में। तो दोस्तों आपको यह समझ में आ गया होगा कि हम molecular formula को condensed structural formula में, कंडेंस्ड को एक्सपांडेड, एक्सपांडेड को bond line notation में कन्वर्ट कर सकते हैं, या इसका रिवर्स कर लें, bond line notation को expanded, expanded structural formula में, या condensed structural formula में, या molecular formula में। तो दोस्तों अगर आपको इसमें से कोई सा भी एक दिया हो तो आप तीनों बना सकते हैं। मान लीजिए आपको molecular formula दिया है तो आप condensed structural formula में बना सकते हैं, condensed structural formula से एक्सपांडेड बना सकते हैं, एक्सपांडेड से bond line notation में कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल लिया molecular formula का सी फोर एच टेन, तो अब हम इसको condensed structural formula में कैसे कन्वर्ट करेंगे, C H three C H two C H two C H three, ये हमारा क्या हो गया condensed structural formula में। अब हम इसको expanded structural formula में कन्वर्ट कर लेते हैं। कार्बन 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 कार्बन, चार कार्बन है, एक हाइड्रोजन, दूसरा, तीसरा, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन। तो ये हमारा कन्वर्ट हो गया expanded structural formula में। अब इसको हम bond line notation में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ऐसे या ऐसे, या फिर हम कन्वर्ट कर सकते हैं एन बना सकते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि हर में एक चार कार्बन है। कितने कार्बन है, चार। देख लीजिए कितने कार्बन है, चार कार्बन है।
तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि molecular formula को हमने कन्वर्ट किया condensed structural formula में, कंडेंस से हमने कन्वर्ट किया एक्सपांडेड, एक्सपांडेड से हमने कन्वर्ट किया bond line notation में। ये हमने कन्वर्ट करके आपको दिखाए। अब दोस्तों कुछ और बातें मैं आपको बताता हूँ। देखिए आप यहाँ पर इस स्ट्रक्चर को देखिए ध्यान से, कार्बन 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 कार्बन। देखिए ये स्ट्रक्चर मैं फिर से represent कर रहा हूं इसको। आप ध्यान से देखिए स्ट्रक्चर को। आप इस स्ट्रक्चर में देख रहे होंगे कि हर जो कार्बन है उसकी चार वैलेंसी है, मतलब ये चार बॉन्ड बना रहा है। कैसे चार बॉन्ड बना रहा है? देखिए एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड और चार बॉन्ड। इस कार्बन को देखिए, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड, चार बॉन्ड। इस कार्बन को देखिए, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड और ये चार बॉन्ड। मतलब हम यह कह सकते हैं कि कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? चार होती है। मतलब हर एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाएगा? चार बॉन्ड बनाएगा। हर एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाएगा? चार बॉन्ड बनाएगा। अगर कार्बन कार्बन के बीच एक बॉन्ड हो, अगर कार्बन कार्बन के बीच एक बॉन्ड हो, मान लीजिए इसको वन लिख लिया, इसको टू लिख लिया, carbon number one carbon number two से कितने बॉन्ड बना रहा है? Carbon number one carbon number two से केवल एक बॉन्ड बना रहा है। तो मैंने आपको अभी बताया का कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? चार होती है। जब कार्बन एक बॉन्ड बना रहा है तो इसको कितने बॉन्ड और बनाने हैं? इसको तीन बॉन्ड और बनाने हैं। तो तीन बॉन्ड को हम सेटिस्फाई करेंगे हाइड्रोजन से, तो तीन हाइड्रोजन हम लगा देंगे। तो ये हमारे हो गए। अब देखिए carbon number two carbon number one से कितने बॉन्ड बनाया है? एक बॉन्ड बनाया है। तो मतलब इसको कितने बॉन्ड और बनाने हैं? इसको तीन बॉन्ड और बनाने हैं। तो इसको तीन हाइड्रोजन हम लगाएंगे सिंगल बॉन्ड से। आपको ये समझ में आ गया। अब मान लीजिए कभी आपको दिया हो कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो, और मान लीजिए कार्बन नंबर थ्री है, ये कार्बन नंबर फोर है, तो हम कहेंगे कि carbon number three carbon number four से डबल बॉन्ड बनाया है, मतलब दो बॉन्ड बनाया है। तो अब बताइए कार्बन को कितने और बॉन्ड बनाने हैं? अब कार्बन को दो बॉन्ड और बनाने हैं, क्योंकि इसने कार्बन नंबर फोर से दो बॉन्ड बना लिया है। जब carbon number three carbon number four से दो बॉन्ड बना लिया है तो इसको दो बॉन्ड और बनाने हैं और दो बॉन्ड को हम सेटिस्फाई कराएँगे हाइड्रोजन से। तो इस कार्बन की वैलेंसी देखिए कंप्लीट हो गया, कितना हो गया? वन टू थ्री फोर। अब देखिए इस कार्बन को ध्यान से देखिए, इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं? Carbon number four carbon number three से दो बॉन्ड बनाया है। तो इसको कितने और बॉन्ड बनाना है? इसको दो बॉन्ड और बनाना है। दो बॉन्ड इसलिए और बनाना है क्योंकि इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं? दो। और कार्बन बनाता कितने बॉन्ड है? चार। तो इसको दो बॉन्ड और बनाना है, तो दो हाइड्रोजन हम लगा देते हैं। तो ये हमारा हो गया वैलेंसी इसकी कंप्लीट हो गई। अब मान लीजिए कभी-कभी आपको ऐसे दिखेगा तीन बॉन्ड, वन टू थ्री। अब देखिए हम इसको फाइव ले लेते हैं, ये six. Carbon number five carbon number six से कितने बॉन्ड बना रहा है? तीन बॉन्ड बना रहा है। जब carbon number five carbon number से सिक्स से तीन बॉन्ड बना रहा है तो इसको कितने बॉन्ड और बनाने हैं? इसको एक बॉन्ड बनाने हैं। और एक बॉन्ड किससे बनाएँगे हम? हाइड्रोजन से। अब देखिए carbon number six carbon number five से कितने बॉन्ड बना रहा है? तीन बॉन्ड बना रहा है। तो इसको कितने और बॉन्ड बनाने हैं? Carbon number six carbon number five से तीन बॉन्ड बना रहा है और कार्बन हमेशा चार बॉन्ड बनाता है, इसलिए हम यह कह सकते हैं कि ये एक बॉन्ड और बनाएगा तो और इसकी एक बॉन्ड किससे सेटिस्फाई कराएँगे? हाइड्रोजन से। तो हमने हाइड्रोजन से सेटिस्फाई करा दिया। अब आप किसी भी कार्बन को देख लीजिए, चाहे ये कार्बन हो, चाहे वन कार्बन नंबर वन हो, कार्बन नंबर टू हो, कार्बन नंबर थ्री हो, कार्बन नंबर फोर हो, कार्बन नंबर फाइव हो, कार्बन नंबर सिक्स हो, सभी कार्बन की वैलेंसी चार हैं। आप गिन लीजिए, जैसे वन टू थ्री फोर, चार बॉन्ड। इस कार्बन की देखिए वन टू थ्री फोर, चार बॉन्ड। ये हमारा कंप्लीट हो गया। मतलब हम ये समझ में आया कि कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है? हमेशा चार। अगर दो बॉन्ड बने हैं तो वो दो बॉन्ड और बनाएगा, अगर तीन बॉन्ड बने हैं तो एक बॉन्ड बनाएगा, अगर एक बॉन्ड बने हैं तो तीन बॉन्ड बनाएगा। तो हम यह कह सकते हैं अगर कार्बन कार्बन के बीच एक बॉन्ड हो तो इसको बोलेंगे single bond, single bond. Carbon carbon के बीच दो बॉन्ड हो तो उसको क्या बोलेंगे? डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड। और कार्बन कार्बन के बीच तीन बॉन्ड हो तो इसको बोलेंगे ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड। आपको ये समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो कि bond line notation को कन्वर्ट करेगा condensed structural formula में, जिससे आपको यह कॉन्सेप्ट और थोड़ा समझ में आएगा। अब दोस्तों देखिए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ bond line notation और मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर देता हूँ, कन्वर्ट कर दूंगा इसको किसके, condensed structural formula में। अब आप ध्यान से देखते रहिए, मैं एग्जाम्पल कराऊंगा। देखिए दोस्तों, अगर ऐसे लिखा हो, अब इसको कन्वर्ट करना है condensed structural formula में, तो कैसे करेंगे? ये यहाँ पे एक कार्बन है, यहाँ पर एक कार्बन है, तो कार्बन लिख लेते हैं और एक बॉन्ड है कार्बन के बीच, मतलब सिंगल बॉन्ड है, लगा देते हैं। अब बताइए ये कार्बन को कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है? इसको तीन हाइड्रोजन की आवश्यकता है। इसको तीन हाइड्रोजन की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि किसने एक ही बॉन्ड बनाए हैं, एक ही बॉन्ड बनाए हैं, तो इसको तीन हाइड्रोजन दे देंगे और ऐसे ही इसको भी तीन हाइड्रोजन दे देंगे। तो हमारा bond line notation convert हो गया condensed structural formula में। अगर हमको एक्सपांडेड करना हो तो कैसे करेंगे? कार्बन लिख लेंगे, कार्बन लिख लेंगे, सिंगल बॉन्ड है। अब इसको हाइड्रोजन को एक्सपांड कर देंगे, मतलब हाइड्रोजन को देखो मैंने इसमें कंडेंस्ड करके लिखा, इसको एक्सपांड कर रहे हैं, मतलब खोल दे रहे हैं, तो हाइड्रोजन को हमने खोल दिया, तो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा क्या हो गया, expanded structural formula. अब इसको molecular formula में कैसे लिख लेंगे? कार्बन काउंट करो, एक कार्बन, दो कार्बन, मतलब कार्बन का नंबर कितना है टू, हाइड्रोजन का नंबर कितना है six, one two three four five six, ये कितना होगा C2H6। तो हमारा ये bond line notation से condensed structural formula, कंडेंस्ड से हो गया एक्सपांडेड, एक्सपांडेड से हो गया molecular formula. लेकिन अब मैं इन सबको नहीं कराऊंगा, मैं केवल bond line notation लिखूंगा और condensed structural formula या expanded structural formula लिख दूंगा। अब दोस्तों मैं कुछ और आगे एग्जाम्पल लेता हूं। मान लीजिए आपको ऐसे दे रखा है, घरों में आपने देखा होगा ऐसे बना रहता है, स्वास्तिक बोलते हैं इसको। तो देखिए मान लीजिए ऐसे दे रखा है कोई organic compound, तो देखिए कार्बन पहले बना लेते हैं। देखिए ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ये, ये, ये क्या है, कार्बन है। अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमारे पिछले वीडियो को देख लीजिए, जिससे आपको ये आइडेंटिफाई करना बहुत आसानी से आ जाएगा।
देखिए कार्बन ये है, फिर यहाँ पे कार्बन है, एक कार्बन यहाँ पर है, एक ये है, एक इधर है और एक इधर है, एक इधर कार्बन है, एक कार्बन इधर है और एक कार्बन नीचे है। अब ध्यान से देखिए, इस कार्बन को देखिए, इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं? एक बॉन्ड बनाए हैं। तो इसको कितने बॉन्ड और बनाने हैं? इसको तीन बॉन्ड बनाने हैं। तो तीन बॉन्ड के लिए तीन हाइड्रोजन दे देते हैं। इस कार्बन को देखिए, इसने कितने बॉन्ड बनाए? इसने दो बॉन्ड बनाए, एक बॉन्ड, दो बॉन्ड। तो इसको कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है? इसको दो हाइड्रोजन, तो दो हाइड्रोजन दे देते हैं। ऐसे ही इस कार्बन को देखिए, इसको एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, दो बॉन्ड बनाए मतलब दो हाइड्रोजन की आवश्यकता है। ऐसे ही इस कार्बन को तीन हाइड्रोजन, इसको दो, इसको तीन, इसको दो, इस कार्बन को देखिए तीन, इसको दो। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैंने सबकी वैलेंसी कंप्लीट करा दी, लेकिन आप ध्यान से देखिए मैंने इस कार्बन के बारे में कुछ नहीं बताया। अब क्यों नहीं बताया? क्योंकि इसने पहले से ही अपनी वैलेंसी कंप्लीट कर रखी है। देखिए एक बॉन्ड, दो बॉन्ड, तीन बॉन्ड और चार बॉन्ड। अब इसने चारों बॉन्ड पहले से बना रखे हैं, इसलिए मैंने इस पे कोई हाइड्रोजन नहीं दिया। अब दोस्तों आगे एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। मान लीजिए आपको रिंग में ऐसे कोई स्ट्रक्चर मिल जाए तब कैसे करेंगे? मान लीजिए रिंग में कोई स्ट्रक्चर मिल जाए तब कैसे करेंगे? तो ध्यान से देखिए, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है और ये कार्बन है। मतलब कार्बन मैं जैसे स्ट्रक्चर है वैसे बना लो। देखो यहाँ पे कार्बन था, यहाँ पे कार्बन था, मैंने कार्बन कार्बन लिख के बॉन्ड बना लिया। यहाँ पे कार्बन है और यहाँ पे कार्बन है और यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे कार्बन है। अब उनके बीच बॉन्ड बन रहा है तो ऐसे बना लेते हैं। अब ध्यान से देखिए, इस कार्बन को कितने बॉन्ड की आवश्यकता है? इसको दो बॉन्ड की आवश्यकता और है, क्योंकि इसने एक बॉन्ड इधर बनाए, एक बॉन्ड इधर बनाए, तो इसको कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी? दो। दो हाइड्रोजन देख लिख देंगे। फिर यहाँ पर भी दो। ऐसे ही आप देखोगे हर एक कार्बन को दो दो हाइड्रोजन की आवश्यकता होगी। तो आप एक चीज और गौर कर रहे होगे, मतलब ध्यान दे रहे होगे कि जो bond line notation होता है, जो bond line notation होता है उसमें हाइड्रोजन नहीं दिखता है, हाइड्रोजन नहीं दिखता है। लेकिन condensed structural formula में क्या होता है, हाइड्रोजन हमें दिखता है कि कितने हाइड्रोजन इस कार्बन पर हैं। आपको समझ में आया? अब मान लीजिए आपने थंब, दोस्तों आपने थंबनेल पर देखा होगा कि मैंने एक स्ट्रक्चर ऐसे बना रखा है।
ये बहुत फेमस स्ट्रक्चर है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, इसको बोलते हैं benzene. क्या बोलते हैं? benzene. अब देखिए इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे condensed structural formula में। तो ध्यान से देखिए, ये कार्बन है, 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 ये कार्बन है। तो ध्यान से देखिए मैं कार्बन लिख ले रहा हूँ, कार्बन को मैं लिख ले रहा हूँ। अब देखिए इनके बीच क्या क्या है, एक एक बॉन्ड है, तो एक एक बॉन्ड पहले ऐसे बना लेते हैं। अब देखिए आप देख पा रहे होंगे कि इस कार्बन इस कार्बन के बीच एक बॉन्ड ये भी है, तो मैं एक बॉन्ड और बना ले रहा हूं। ऐसे ही इस कार्बन इस कार्बन के बीच एक बॉन्ड है, तो एक बॉन्ड और बनाते रहूं। इससे ऐसे ही ऐसे इसके इसके बीच है, तो एक बॉन्ड इधर मैं बना ले रहा हूं। अब देखिए, अब आप ध्यान से देखिए, आप देख रहे होंगे कि इस कार्बन को, इस कार्बन को देखिए ध्यान से, इसने कितने बॉन्ड बनाए, इसने तीन बॉन्ड बना लिए, एक, दो और एक, तीन। तो मतलब इसको कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है, इसको एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है, तो एक हाइड्रोजन इसको दे देते हैं। अब देखिए इसको कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है, इसने भी तीन बॉन्ड बनाए लिए, एक, दो, तीन। इसने कितने बॉन्ड बना लिए हैं, तीन बॉन्ड बना लिए हैं, तो इसको एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है। ऐसे ही आप देखोगे हर एक कार्बन को एक एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है, तो मैं एक एक हाइड्रोजन सबको दे देता हूं। तो ये हमारा condensed structural formula में कन्वर्ट हो गया। अगर हमको इसी स्ट्रक्चर को कन्वर्ट करना है expanded structural formula में, तो कैसे करेंगे, कार्बन कार्बन कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही लिख लेना है कार्बन कार्बन को। उसके बाद क्या करना है, जहां जहां बॉन्ड डबल दिख रहे हैं उसको डबल बॉन्ड लगा दो, डबल बॉन्ड लगा दो। फिर क्या करो, हाइड्रोजन को एक्सपांड कर दो, हाइड्रोजन को एक्सपांड कर दो। ये हमारा क्या हो गया, benzene. Bond line notation से condensed structural formula, expanded structural formula. अब देखिए इसका molecular formula कैसे लिखेंगे। देखिए one one two three four five six, carbon की नंबर कितना है सिक्स, हाइड्रोजन कितना है one two three four five six. तो ये C6H6 इसका क्या हो गया, molecular formula. क्या हो गया इसका molecular formula. एक बात और ध्यान में रखिएगा दोस्तों कि कभी-कभी आपको इसी benzene के स्ट्रक्चर को दूसरी तरह से represent किया जा सकता है। मान लीजिए आपको ऐसे स्ट्रक्चर मिला ये इसको क्या बोलते हैं? benzene. और इसका एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बनता है। इसको मैं दूसरी तरीके से बनाता हूँ, थोड़ा सा देख लीजिए आप। इसमें क्या होता है, जो इसका डबल बॉन्ड होता है वो चेंज हो कर लेता है अपनी पोजीशन को। तो देखिए यहाँ पे बॉन्ड पहले था, फिर यहाँ पे चला गया ना, तो ये क्या है, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। तो आपको benzene ऐसे या ऐसे फॉर्म में मिल सकता है, नहीं तो आपको benzene इस फॉर्म में बना मिल सकता है ऐसे। तो ये भी benzene है और ये दोनों भी क्या है, benzene है। अगर दोस्तों आपको ऐसा स्ट्रक्चर मिल जाए, ये क्या है, bond line notation है। इसको हमको कन्वर्ट करना है किसमें, condensed structural formula में। तो ध्यान से देखिए दोस्तों, इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ पर कार्बन है, यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है और यहाँ कार्बन है। मैं कार्बन लिख लेता हूँ, एक, फिर दो, फिर तीन, चार, पाँच, छः, सात, लाइन के पार हो गया। अब देखिए इस कार्बन और इस कार्बन के बीच कितने बॉन्ड है, तीन बॉन्ड है, तो तीन बॉन्ड हम बना देते हैं। इस कार्बन इस कार्बन के बीच कितना है, एक बॉन्ड है, तो एक बॉन्ड बना देते हैं। इसके इसके बीच देखिए कितने बॉन्ड है, एक, तो एक बॉन्ड बना देते हैं। इसके इसके बीच एक बॉन्ड है तो एक बॉन्ड, इसके इसके बीच दो बॉन्ड है तो दो बॉन्ड, और इसके बीच एक बॉन्ड। अब देखिए दोस्तों हाइड्रोजन को सेटिस्फाई कराएँगे। इस कार्बन ने तीन बॉन्ड बना रखा है, मतलब इसको एक हाइड्रोजन की आवश्यकता है। इस कार्बन को एक भी हाइड्रोजन नहीं देंगे क्योंकि इसने चार बॉन्ड बना लिया है, वन टू थ्री फोर। इस कार्बन को देखिए, इस कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाए हैं, एक दो, मतलब इसको कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है, दो, तो दो हाइड्रोजन। इस ऐसे ही इसको भी दो हाइड्रोजन की आवश्यकता है। इस कार्बन को देखिए, इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं, तीन, वन टू थ्री, मतलब एक हाइड्रोजन इसको, ऐसे ही एक हाइड्रोजन इसको, और इसको कितने देंगे, तीन हाइड्रोजन, क्योंकि इसने एक बॉन्ड बनाए हैं, इसको तीन हाइड्रोजन। तो दोस्तों आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। अब और स्ट्रक्चर देख लेते हैं। मान लीजिए कि आपको ऐसा स्ट्रक्चर मिल जाए, कभी ऐसा स्ट्रक्चर देखने को मिल जाए, तो इसको कैसे हम कन्वर्ट करेंगे। तो ध्यान से देखिए, मैंने आपको अभी बताया है कि ये स्ट्रक्चर क्या है, benzene है, मतलब कि कार्बन कार्बन बना ले। ध्यान से देखिए मैंने इसको क्या बनाया, benzene. तो benzene मैंने आपको बताया था यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा, फिर एक छोड़कर दूसरा, फिर एक छोड़कर इधर, तो ये हो गया। अब देखिए इस पे क्या होगा, इस कार्बन की कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है? एक, तो एक हाइड्रोजन इधर देते हैं, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर और एक हाइड्रोजन इधर। अब देखिए इस कार्बन पर मैंने कुछ नहीं किया और इस कार्बन पर मैंने कुछ नहीं किया, क्योंकि मुझे पता था यहाँ पर एक स्ट्रक्चर बन रहा है। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर एक कार्बन है, यहाँ पर एक कार्बन है, तो मैं एक कार्बन इधर और एक कार्बन इधर कर देता हूँ, और एक कार्बन ऊपर और एक कार्बन इधर। अब ध्यान से देखिए, इस कार्बन को, इस कार्बन को कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है? तीन, तो मैं तीन हाइड्रोजन इधर लगा देता हूँ। इस कार्बन को कितने हाइड्रोजन की आवश्यकता है? दो, तो दो हाइड्रोजन दे देता हूँ। और इस कार्बन को भी ऐसे तीन और इसको भी दो। तो आप देख रहे होंगे कि हर एक कार्बन की वैलेंसी कितनी हो गई? चार। इस कार्बन को देखिए और इस कार्बन को देखिए, one two three four, one two three four. तो दोस्तों आपको अगर समझ में आया होगा तो मैं एक एग्जांपल और ले लेता हूँ। मान लीजिए कि ऐसा दे रखा है कहीं, तब कैसे करेंगे? तो आप ध्यान से देखिए, ये क्या है कार्बन, ये क्या है कार्बन, ये क्या है कार्बन। तो मैं क्या करता हूँ, कार्बन लिख लेता हूँ। मैं थोड़ा सा इधर कर लेता हूँ इसको, ठीक है। इसको मैं कहाँ कर रहा हूँ, इधर मैं कर रहा हूँ। ध्यान से देखिए, तो कार्बन, कार्बन, कार्बन और ऐसे स्ट्रक्चर बना लेता हूँ। अब देखिए इस कार्बन ने कितने बॉन्ड बनाया है? दो, तो इसको दो हाइड्रोजन दे देते हैं। इसने कितने बॉन्ड बनाया है? दो, तो इसको भी कितने हाइड्रोजन देंगे? दो। इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं? दो, तो इसको कितने हाइड्रोजन देंगे? दो। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहूँ जो आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो। तो दोस्तों मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ और आपको इस क्वेश्चन में क्या है कि bond line notation मैं बना के दूँगा और आपको कन्वर्ट करना है molecular formula में, और इस molecular formula का जो आंसर आएगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में इसको आंसर कीजिएगा। तो देखिए मैं आपको देता हूँ क्वेश्चन, तो क्वेश्चन वन और क्वेश्चन टू, मैं दो ही क्वेश्चन दे रहा हूँ। आपको कन्वर्ट करना है इसको, इसका molecular formula जो आएगा मुझे कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। और एक और दे रहा हूँ, एक ये है, ठीक है। इन दोनों क्वेश्चन को आपको मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। Thanks for watching this video.